नवस्कायर आप देख रहे हैं नेक्साइन स्पोर्ट्स और मैं हूँ लबकुमार अमारे खास अपडेट में आपका स्वागत है IPL 2019 बरावे सीजन की सुरुआत हो चुकी है और आज सोमवार को चौथा मुकाबला खेला जाएगा दो बड़ी टीमों के बीच और दो टीमे है राजस्थान रॉयल्स वर्सेज किंग सिलेबन पंजाब दोनों ही धाकर टीम है अगर पिछले साल की प्रदस्वन पे निगाहे डाले तो किंग सिलेबन पंजाब प्ले आफ में जगह नहीं बनाए पाई थी लेकिन राजस्थान जरूर प्ले आफ में अपना जगह बनाए थी बहुती मजबूर टीम है और आज इन दोनों का पहला मुकाबला खेला जाने है यह मुकाबला जैपूर के सवाई मांसिंग स्टेडिया में खेला जाएगा और यहाँ पे टॉस हो चुका है साथी टॉस जीता है राजस्थान रोयल्स के टीम ने और यहाँ पे पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया है और यह फैसला सही है क्योंकि इस मैदान पर अभी तक 40 मैच खेले जा चुके हैं और 40 में से 14 मैच वो टीम जीती है जो पहले बल्ले बाजी करने उत्री है और 26 मैच वो टीम जीती है जो पहले ग इंदवाजी करने उतरेंगे और मैच जीतेंगे ये तो मैच खत्म होने के बाद पता चलेगा कि वो मैच जीतने में सफल हो पाते हैं कि नहीं वहीं अगर पिच की बात करें तो पिच पे यहां पे घास भी है और क्रैंप्स भी है तो यहां पे जो पेसर हैं इनको फाइदा मि मिलेगा जिस तरीके से हमने वान खेड़े में देखा था हमें इडिन गार्डेंस में जिस तरीके से सूपर संडे का पहला मुकाबला जो सन्राइजर्स और कोलकाता का बीच खिला गया था वैसा मैच यहाँ पर देखने को मिल सकता है पहले बल्ले बाजी करने जो टीम उतरती है यहाँ पर एबरेज स्कोर 156 है तो उसी के आसपास रहने वाला है पेसर्स के लिए यहाँ पे बहुत जादा फायदा देगा विकेट यहाँ पेसर्स को फायदा मिलेगा और यहाँ पे Kings 11 पंजाब की टीम पहले बल्ले बाजी करने उतरेगी और Kings 11 पंजाब की टीम में जो सबसे धाकर प्लेयर है वो है Chris Gale क्रिस गेल अपने शांदार फॉर्म में है इंग्लेंड के खिलाब बेहतरीन पारी खेली है जो विश्ट इंडीज और इंग्लेंड का सीरीज था वहाँ पे बेहतरीन पारी खेली है क्रिस गेल ने पूरे सीरीज के दोरान सबसे अधिक छक्के जड़े क्रिस गिल ने 200 रिकॉर्ड बना दिया वहीं अगर किंग सिलेबन पंजाब की प्लेइंग लेबन की बात करें तो प्लेइंग लेबन में जगह मिला है क्रिस गेल और केल राहूल ओपन करने आएंगे मैंग का गरवाल सर्फराज खान निकोलस पूरन, मंदीप सिंग, सैम करन, रविचंदर स्विन कैप्टेन है मुहमाश शमी, मुझेबर रहमान और अंकित राजपूत ये किंग सिलेबन पंजाब की प्लेइंग लेबन है वहीं राजस्थान रोयल्स की प्लेइंग लेबन की बात करें तो अजिंके रहाने, कैप्टेन है, जोस्थ बटलर, विकेट कीपर है ये ओपन करने आएंगे, दोनों खिलाडी ये है राजस्थान रोयल्स की प्लेइंग लेबन जिस खिलाडी पे सबसे अधिक निगाए होंगी अगर किंग सिलेबन पंजाब की बलेबाजी पे बात करें तो दो खिलाडी, दोनों ओपनर, केल रहूल और क्रिस गेल दोनों ही खिलाडी जबरजस्थ लयमे हैं, चाहे वो केल रहूल हो या क्रिस गेल हो, क्रिस गेल हमेशा चखके चौको के लिए जाने जाते हैं, जबरजस्थ सौट लगाते हैं और IPL भी छको चोके के लिए जाना जाता है तेहां पर फिर से धमाल देखने को मिल सकता है क्रिस गेल के बले से और जिस तरीके से उन्होंने वेश्टिंडीज के तरफ से खेलते हुए धमाल मचाया था इंग्लेंड के खिलाब जिस तरीके से बले बाजी की थी और उस फॉर्म को देखते हुए यहां पर लग रहा है कि बहतरीन तरीके से बले बाजी करेंगे केल राउल की बात करूँ तो केल राउल भी शानदार ले में है और श्रेलिया के खिलाब जिस तरीके से टी-20 में उन्हें मौका मिला वहाँ पर बले बाजी कीए फिर से एक मैच में उन्हें मौका मिला था वन डे सरीज में वहाँ भी बहतरीन बले बाजी के था तो शांदर ले में है पिछले कुछ समय से जरूर गरवडाया था लेकिन अब धीरे-धीरे फॉर्म में वापसी कर रहे हैं और यहाँ पर उमीद करेंगे कि यहाँ पर बेहतरीन तरीके से पंजाब की टीम को स्टार्ट देवाई अगर गिंदबाजी की तरफ नजड डाले त राजस्तान के तरफ से जएदे उनाद कट जो पिछले सीजन में सबसे महेंगे खिलाडी रहे थे इस बार भी राजस्तान की टीम ने इन्हें बहुत बड़ी कीमत दी है अपनी टीम में शामिल किया है जो फ्रा आर्चर पे भी निगाए होंगी किस तरीके से गिंदबाजी करते हैं तो यहाँ पे जो दोनों टीमों ने यहाँ पे खिलाडे को उतारा प्लेंग इलेपन में मौका दिया है यह संतुली टीम है चाहिए वो राजस्तान की टीम हो या फिर किंग सिलेबन पंजाब की टीम हो लेकि देखना होगा कि किंग सिलेबन पंजाब की टीम पहले वो मैच जीता है हलांकि यहाँ पे अजिंके रहाने जो राजस्तान रॉयल्स के कैप्टेन है उन्होंने साफ कहा कि यहाँ पे पिछ में ज्यादा बदलाव विकेट पे ज्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा लेकिन यह मैच के बाद ही पता चलेगा कि विकेट में तो बाद में बल्ले बाजी करने वाली टीम ज्यादा बार जीते हैं 26 दफा जीती है तो मुकाबला दिल्चस्प होने वाला है दोनों ही टीम का ये पहला मुकाबला होगा और देखना होगा कि दोनों टीमें कितनी बहतरी इन तरीके से मुकाबला खेलती है और किंग सिलेबन पंजाब की अगर गेंदवाजी की बात करें तो मुहमस रमी, मुझीबर रमान और अंकित राजपूत ये सबसे प्रमुक गेंदवाज होंगे रभी चंदरस्विन कैप्टेन है उनका साथ मिलेगा इनको और देखना होगा कि किंग से लबन पंजाब की टीम भी किस तरीके से यहाँ पे किंदवाजी करती है एक खिलाडी जो खास तोर पे चर्चा का भी से बना रहेगा वो राजस्तान रॉयल्स के हैं इस्टिव इसमित पिछले सीजन ये मैच नहीं खेल रहे थे प्रतिबंद लगा था एक साल का प्रतिबंद लगा था अब इस खिलाडी की वापस कि वो कितने बेहतरी इन तरीके से बल्ले बाजी करते हैं तो लगातार अबडेट्स के साथ हम मने रहेंगे फिलाल इसकास अबडेट में इतना ही आप हमारे नेक्स साइंस को सब्सक्राइब कर ले नमस्कार